दोस्तों नमस्कार, स्वागत है मौर्य जी न्यूज़ चैनल में। दोस्तों एक बार हम फिर उपस्थित हुए हैं आप लोगों के समझ नई जानकारी लेकर के। दोस्तों दोस्तों आज हम बताएंगे जो हमने पिछले वीडियो में बताया कि पीएसएल का पैसा दिलाने, दिलाने के लिए भारतीय लोक सेवा दल के महेंद्र पाल दामगढ़ जी ने जो अनशन पर बैठे हुए थे, भूख हड़ताल पर बैठे हुए थे, उनका अनशन टूट गया। क्यों टूटा, किस बात पर टूटा, क्या बातें हुई, इस पर हम बात करेंगे दोस्तों। और पीएसएल का पैसा हम किस प्रोसेस तक पहुंच चुके हैं पीएसएल के पैसे को लेकर, इस पर बात करेंगे दोस्तों। इससे पहले हम चाहेंगे दोस्तों, जो पहली बार इस चैनल पर न्यूज़ देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि उन्हें सर्वप्रथम वीडियो लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे दोस्तों। और पहले से सब्सक्राइब किए हुए हमारे सब्सक्राइबर भाइयों को बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आते हैं अपने न्यूज़ पर। दो, दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में हमने बता हम बता चुके हैं कि पीएसएल के पैसे को दिलाने के लिए और जो लोढ़ा कमेटी में जो प्रॉपर्टियां हैं अटैच थी और हेर फेर हो रही थी प्रॉपर्टियों में, 600 एकड़ ज़मीन में हेरा फेरी हुई थी और उसको मतलब कि जब धन ही रहेगा तभी पैसा मिलेगा दोस्तों, ऐसा आप जानते ही हैं। उसी के बारे में दोस्तों ये अनशन था, अर्थात पीएसएल का पैसा जल्दी मिले इस बाबत अनशन किया गया था। और कुछ बातें हुई हैं प्रॉपर्टियों को दुरुस्त करने के लिए। कलेक्टर ने कहा है कि हम जल्द ही प्रॉपर्टियाँ मतलब कि जो इधर उधर हुई हैं, बदली गई हैं, उसको हम सही कराएंगे और जल्द ही आश्वासन दिया है दोस्तों। और गिरफ्तारियां कुछ हुई हैं पंजाब में, मानसा में। तो दोस्तों ये पैसों को लेकर ही हुआ है। और एक खबर और हम बता देना चाहता हूं दोस्तों, the zero news special matter की तरफ से उनका बार बार यही कहना है कि बहुत सारी ज़मीनें बेच दी गई और संगठन वाले जो हैं एआईएसओ संगठन और जो संगठनें बनी हुई हैं पीएसएल के पैसा दिलाने के लिए, ये सही तरीके से काम नहीं कर रही हैं। इसलिए सही तरीके से काम नहीं कर रही हैं कि पीएसएल का जो ज़मीनें हैं, जो ज़मीनें हैं वो धड़ल्ले से बिक रही हैं, रजिस्ट्-, रजिस्ट्रियाँ हो रही हैं और उस पर संगठन वाले कोई कार्य नहीं कर रहे हैं और ज़मीनें बिकती चली जा रही हैं। जब पीएसएल के ज़मीनें ही नहीं रहेंगी तो लोगों को पैसा कैसे मिलेगा, वो चिंता व्यक्त कर रहे हैं दोस्तों। The zero news special matter यही बात कहता है। उनका कहना है कि ये भी है कि हम जो भी न्यूज़ दिखाते हैं, संगठन वाले कहते हैं कि गलत न्यूज़ है, इनकी बातों में मत आओ, ये the zero news special matter जो न्यूज़ देता है, गलत न्यूज़ देता है। और the zero news special matter कहता है बार बार यही अपने चैनल पर बताता रहता है, बताते हैं कि अगर हम निवेशकों को पैसा दिला सकते हैं तो केवल इक्कीस बाईस के मैटर को लेकर के ही निवेशकों का पैसा मिल सकता है। मैनेजमेंट को अच्छी तरह हम घेर सकते हैं। इक्कीस बाईस अगस्त में जो पैसा जमा हुआ है 2014 में, इसी मैटर को लेकर जवाबदेही लेकर के हम मैनेजमेंट को अच्छी तरह घेर सकते हैं, लथेड़ सकते हैं और भंगू मजबूर हो जाएगा पैसा दे, दे, देने के लिए निवेशकों को और ब्याज सहित पैसा मिलेगा। दोस्तों, the zero news special matter का यही कहना है दोस्तों। वो अपने चैनल पर बार बार इसी मैटर को लेकर लोगों को बताता रहता है, बताते हैं दोस्तों, और बार बार रिक्वेस्ट करते हैं कि अधिक से अधिक लोग इक्कीस बाईस का मुद्दा उठाएं और संगठन वालों से भी यही अपील करते हैं दोस्तों कि संगठन वाले ये प्रॉपर्टियों पे ध्यान दें और इक्कीस बाईस अगस्त का मुद्दा तेज़ी से उठाएं ताकि हम लोगों का पैसा मिल जाए। और दोस्तों, वो इस बात को इस तरह से समझाने की कोशिश करते हैं कि सत्तावन हज़ार करोड़ की लायबिलिटी है, मतलब कि देनदारी है। तो उनका कहना यह है कि जब सत्तावन हज़ार करोड़ है तो ग्यारह हज़ार आठ सौ करोड़ ग्यारह हज़ार आठ सौ करोड़ लोढ़ा के बेटे के पास संपत्तियां क्यों हैं, बाकी छियालीस हज़ार करोड़ कहाँ गए? इसका हिसाब संगठन वाले क्यों नहीं मांग, मांगते हैं? उनको मांगना चाहिए भंगू से, मैनेजमेंट से। इस हिसाब को क्यों नहीं मांगा जाता है? वो इस बात को बार बार बताते रहते हैं कि जैसे मैंने किसी व्यक्ति को सत्तावन रुपये दिए, सत्तावन रुपये दिए कि बाजार से सामान खरीद लाओ, और वो सत्तावन रुपये का सामान न खरीद कर ग्यारह रुपये का सामान खरीद कर हिसाब दे देता है कि ग्यारह रुपये हमने खरीदा, इतने का ये खरीदा, इतने का ये खरीदा, ग्यारह रुपये का हिसाब देता, बाकी का हिसाब नहीं दे पाता है। तब पूछा जाता है बाकी रुपये छियालीस रुपये आपने मतलब कहाँ रखे, क्या हो गए छियालीस रुपये? तो वही मामला जो है कि सीधा सीधा समझाने की कोशिश the zero news PSL matter कर रहा है कि छियालीस रुपये का हिसाब हमें पीएसएल मैटर वो पीएसएल का मैनेजमेंट भंगू बताए कहाँ गए, उसका हिसाब हमें चाहिए। और एक बात और क्लियर करता है, जो कि वो बार बार चैलेंज करता है। आईटीआई के माध्यम से पूछा गया, पूछते हैं तो उसमें पता चलता है इक्कीस बाईस का जो कलेक्शन हुआ है, जो पैसा जमा हुआ है, वो सेबी के रिकॉर्ड में नहीं है, अर्थात सेबी के पास वो वो पैसा जमा नहीं है। तो दोस्तों हम ये कहना चाहते हैं, जब 2014 में मतलब कि इक्कीस बाईस अगस्त को चौदह को जो आदेश आया, तेईस तारीख से कंपनी बंद हो गई। जब कंपनी बंद हुई तब उसके बाद भी पैसा जमा होता रहा। अगर इस तरह कहें तो गलत है, लेकिन हम ये कह, कहना चाहते हैं इक्कीस बाईस अगस्त के तारीख में जो रसीदें कटी कटी हैं, भले खुलता रहा ब्रांच, लेकिन इक्कीस और बाईस तारीख में वो रसीदें कटती थी, बैक डेट में कटती रहती थी और ब्रांच खुला रहता था, अर्थात वो पीछे पीछे का काम होता रहता था। तो वो रसीदें, रसीदों में जो दिए गए निवेशकों को बांड भी कटे हैं, निवेशकों को रसीदें दी गई हैं, वो पैसा कहाँ गया, उसका हिसाब कहीं सेबी के रिकॉर्ड में नहीं है। तो दोस्तों वो पैसा कैसे मिलेगा, इस पर विचार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कमेंट के माध्यम से आप बताएँ दोस्तों। ये the zero news special matter कितना सही बोलता है, कितना गलत बोलता है, इसके बारे में हम जवाब चाहते हैं दोस्तों। कमेंट के माध्यम से बताएँ आपका विवेक क्या कहता है दोस्तों। और हमने देखा Mahendra Pal Dangarh ji the zero news special matter से बातें भी हुई है और ये भी बात हुई है कि हम पैसा दिलाने के लिए प्रयासरत हैं। और the zero news special matter को दानगढ़ जी ने कहा आप भी वही काम कर रहे हैं, तरीका कुछ अलग है लेकिन लक्ष्य एक ही है। और दानगढ़ जी भरसक प्रयास कर रहे हैं पैसा दिलाने के लिए लोगों का। तो दोस्तों ये रही अब तक अब तक की जो बातें हैं और इन बातों से आपको क्या रिजल्ट निकलता है पैसे के बारे में दोस्तों, कमेंट के माध्यम से बताएं कि निवेशकों का पैसा आधार में लटका है और सरकार भी इस पर चेत नहीं रही है, हिलावाली कर रही है। अगर चाहे सरकार तो सीबीआई को आदेश दे जांच करे, जो गलत पाया जा, जो मतलब कि पीएसएल की प्रॉपर्टी है इस बात पर जांच करे, जो पीएसएल की प्रॉपर्टी निकलती तुरंत लोढ़ा कमे-, कमेटी में अटैच करवाए। अगर सीबीआई चाहे तो सीबीआई से जांच करवा दे सरकार। जल्द से जल्द सारी प्रॉपर्टियां जांच करने के बाद लोढ़ा कमेटी में अटैच हो जाए और बिक जाए और लोगों का पैसा मिल जाए। लेकिन कोई राजनेता, सरकार ऐसा कुछ करना नहीं चाहती है। ऐसा कुछ न करने की वजह से गरीब बेचारे निवेशक यही जानते हैं, अधिकतर निवेशक यही जानते हैं कि इसमें एजेंट की गलती है, कंपनी की गलती है। एजेंट और कंपनी के बीच में मामला झूल रहा है। निवेशक एजेंटों का गला दबाते हैं कि मेरा पैसा दो, कहीं से दो। सरकार सही है, दुरुस्त है, सरकार की कोई गलती नहीं है। कंपनी की गलती थी, एजेंट की गलती थी जो इस प्रकार की कंपनियों में हमारा पैसा जमा करवाया, नहीं तो हमारा पैसा सुरक्षित रहता। सही जगह पे हमारा पैसा निवेश नहीं हुआ है, इसलिए ये पैसा डूब गया। तो दोस्तों, हम बात करना चाहते हैं सही या गलत वाली बात तब आती है जब कोई कंपनी सही हमारे सामने चलती होती। आज हम ये देख रहे हैं सारी की सारी कंपनियां बंद हो गई, कोई कंपनी नहीं चल रही है। दोस्तों, आप अपने विवेक से सोचें।